जैसे जैसे 2024 के चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं, Haryana की गठबंधन सरकार में रार बढ़ती जा रही है। जहां JJP कह चुकी है कि वह डिप्टी नहीं सीएम बनना चाहती है, तो वहीं BJP भी कह चुकी है कि वह अकेले दम पर सरकार बना सकती है। लेकिन अब इस आग में घी डालने का काम किया है Haryana भाजपा के प्रभारी विप्लव देव ने। उन्होंने कहा, JJP ने सरकार को समर्थन देकर एहसान नहीं किया, बदले में मंत्री पद भी लिए हैं। उधर dushyant chautala ने कहा था कि तीन-तीन लोगों के पेट में दर्द है, लेकिन इसके बाद भी वह उचाना से ही विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। क्या है यह पूरा मामला और क्यों टूट जाएगा गठबंधन, बताएंगे आज के एसएनए में। नमस्कार, स्वागत है आपका एसएनए में। भारत आज का वो शो जो खबरों का विश्लेषण करता है, इसीलिए लोग प्यार से उसे SNA special news analyse कहते हैं। Haryana में मिलकर सरकार चला रही BJP और JJP में तकरार बढ़ती जा रही है। Haryana के deputy cm dushyant chautala के बयान पर BJP के प्रदेश प्रभारी विप्लव देव ने पलटवार किया है। विप्लव देव ने कहा, ना तो मेरे पेट में दर्द है और ना ही मैं डॉक्टर हूं। मेरा काम अपनी पार्टी के संगठन को मजबूत करना है। यदि JJP ने हमारी सरकार को समर्थन दिया है तो कोई एहसान नहीं किया, इसके बदले में उन्हें मंत्री पद दिए गए हैं, सरकार में बराबर की साझेदारी दी गई है। विप्लव देव ने JJP को अप्रोक्स रूप में उसकी हैसियत दिखाते हुए कहा, अभी तक Haryana में सरकार चल रही है और निर्दलीय विधायक भी हमें समर्थन दे रहे हैं। याद रखिए, याद रखिएगा, Haryana की 90 सदस्य विधानसभा में BJP के 41 विधायक हैं। JJP के 10 विधायकों के अलावा manohar lal सरकार को 5 से ज्यादा निर्दलीय विधायकों का भी समर्थन प्राप्त है और इसीलिए भाजपा प्रभारी आड़े हाथों JJP को dushyant chautala को ले रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उनकी सरकार मजबूत है, वो, वो JJP के बैसाखी के सहारे नहीं है। Haryana में बहुमत के लिए 46 विधायकों का समर्थन चाहिए। इस लिहाज से अगर आज की तारीख में JJP अपना समर्थन वापस भी ले लेती है तो भी सरकार को कोई खतरा नहीं, इसीलिए वो कमतर आंका जा रहा है JJP को भाजपा के द्वारा। अब जान लीजिए यह सारा रोड़ा कहां से शुरू हुआ। दरअसल 2 दिन पहले विप्लव देव ने जींद के उचाना कला कार्यक्रम में पूर्व केंद्रीय मंत्री बीरेंद्र सिंह की पत्नी प्रेमलता, जो उचाना कला से पहले विधायक थे, उनको भी अगला विधायक भी बता दिया। मौजूदा समय में वहां से उचाना कला से deputy cm dushyant chautala विधायक है, जो डिप्टी सीएम है सरकार में, वहीं से वो विधायक बनकर गए हैं सरकार में।
दुष्यंत ने 2019 के विधानसभा चुनाव में भाजपा कैंडिडेट प्रेमलता को ही हराकर जीत हासिल की थी। प्रेमलता को अगला विधायक बताने संबंधी विप्लव देव के बयान से dushyant chautala भड़क गए, क्योंकि वो उनकी जमीन खिसकती नजर उनको आ रही थी। और अगला विधानसभा चुनाव उचाना कला से ही लड़ने का ऐलान भी dushyant chautala ने कर दिया। विप्लव देव और दुष्यंत के बीच चल रही इस वॉर की वजह से प्रदेश की सियासत गर्मा गई है। डिप्टी सीएम ने कहा था तीन तीन लोगों के पेट में दर्द। dushyant chautala ने कहा था कि तीन तीन लोगों के पेट में दर्द था, लेकिन इसके बाद भी वह उचाना से ही विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। लेकिन अब विप्लव देव के बयान से सवाल खड़ा हो गया है कि क्या 2024 के विधानसभा चुनाव में भाजपा और जजपा गठबंधन में चुनाव लड़ पाएंगे, क्योंकि कयास तो पहले भी लगाए जा रहे हैं कि दोनों अलग-अलग महत्वाकांक्षा की वजह से अलग चुनाव लड़ेंगे, लेकिन अब और ज्यादा पुख्ता हो गया है जब प्रभारी विप्लव देव इस तरह के बयान देते हैं, क्योंकि वो बड़े शांत स्वभाव के नेता कहे जाते हैं, अनावश्यक बयानबाजी से वो बचते हैं। अगर उन्होंने बयान दिया है तो उसके कुछ मायने हैं। इससे पहले हिसार के सांसद भी JJP पर निशाना साध चुके हैं। आपको बता दें कि रविवार को उचाना में हुए BJP, BJP के कार्यकर्ता सम्मेलन में जजपा पर जमकर निशाने साधे गए। JJP का नाम लिए बिना हिसार के BJP सांसद बृजेंद्र सिंह ने कहा कि आज सीधा नुकसान पार्टी को हो रहा, यानी भाजपा को हो रहा। आज हमारी राजनीतिक जमीन में कोई घुस रहा है। अब ये भाजपा की राजनीतिक जमीन की बात कर रहे हैं या फिर अपने परिवार की राजनीतिक जमीन उचाना की बात कर रहे हैं। एक छोटा सा दल जिसे कुछ विशेष जगह पर ही सीटें मिली, वह मौज ले रहा है। नेताओं कार्यकर्ताओं के मन की बात है कि सरकार हमारी है, राज हमारा है, लेकिन इस राज को भोग कोई और रहा है। इसलिए स्पष्ट फैसला लिया जाए ताकि भविष्य में जो चुनौतियां आएंगी उनका किस प्रकार से मुकाबला करना है उसकी रणनीति बनाई जाए। यानी कहीं ना कहीं सीधे तौर पर उन्होंने जजपा पर और अपने गठ-, संगठन पर भी सवाल उठाए हैं कि हमें क्लियर हो जाना चाहिए, हमारी जमीन, हमारी जो राजनीतिक विरासत है, हमारी राजनीतिक जमीन है, उसे कोई और सेंधमारी ना कर सके। एक जनता पार्टी के वरिष्ठ उपाध्यक्ष डॉक्टर केसी बांगड़ ने भी कहा, उचाना से deputy cm dushyant chautala की 2019 की जीत पर चौधरी बीरेंद्र सिंह के परिवार को आज तक दर्द है। वे रह रह कर अपनी भड़ास जग जाहिर करते रहते हैं। दोनों दलों के वरिष्ठ नेताओं ने एक स्थायी सरकार देने के लिए नीतिगत गठबंधन किया था। इसमें ना किसी ने किसी पर एहसान किया और ना ही इसमें फ्री या किसी तरह की मोल भाव की बात की गई थी।
डॉक्टर बांगड़ ने कहा कि जन भावनाओं की ना कीमत लगाई जा सकती है, ना ही जन भावनाओं के दम पर कोई एहसान दिया जा या लिया जा सकता है। बांगड़ ने आगे कहा कि अलायंस स्थायी और टिकाऊ सरकार देने के लिए था, जिसे JJP ने बीते साढ़े तीन साल में बखूबी निभाया है। तीन विधानसभा उपचुनाव, राष्ट्रपति चुनाव, राज्यसभा चुनाव और निकाय चुनाव में JJP ने गठबंधन में अपनी निस्वार्थ आहुति दी है। यानी कहीं ना कहीं वो अपनी JJP का जो स्टैंड था वो क्लियर कर रहे थे और आरोप लगा रहे थे भाजपा पर कि उनकी तरफ से वो गठबंधन धर्म नहीं निभाया गया। Haryana में JJP का आर पार की लड़ाई का ऐलान हो चुका है। नेता बोले हैं कि गठबंधन में रहे या ना रहे, दुष्यंत उचाना से लड़ेंगे। BJP को एहसान भी गिनवाए, यानी JJP के प्रदेश अध्यक्ष निशान सिंह ने अब मोर्चा संभाल लिया है और उन्होंने आईना भाजपा को दिखाया है। उन्होंने कहा कि गठबंधन रहे या ना रहे, deputy cm dushyant chautala उचाना से ही विधानसभा चुनाव में ताल ठोकेंगे। इनके अलावा पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने इस मामले को ज्यादा तूल नहीं देने का भी फैसला किया है। यानी कि निशान सिंह ने काफी नपे तुले शब्दों में अपनी बात रखी और एक संदेश देने की बात की। लेकिन जहां तक बातें अलग-अलग समय में छन छन कर बाहर आती है तो इससे यही लगता है कि गठबंधन में कुछ भी सही नहीं है। सबकी अपनी महत्वाकांक्षाएं हैं और अपने स्वार्थ हैं जिसकी भेंट ये गठबंधन चढ़ेगा। और हो सकता है कि चुनाव तय समय से पहले ही हो जाए, गठबंधन टूट जाए। आपकी इस पर क्या राय है? क्योंकि आप भी बहुत बारीकी से Haryana की राजनीति को समझते हैं, देखते आए हैं और एसएनए के माध्यम से, Haryana आज के माध्यम से आप बहुत करीब से उसे समझते हैं। आपकी क्या राय है दोनों के गठबंधन पर? क्या फायदे का गठबंधन था, क्या मौका परस्ती का गठबंधन था? हमें जरूर बताइएगा और भविष्य आप क्या मानते हैं वो भी कमेंट में जरूर बताइएगा। एसएनए के लिए यशपाल कंचन।